इजराइल और हमास के बीच छिड़ी खूनी जंग को लेकर ही करते हैं। सबसे पहला सवाल सर यही है कि इजराइल और फिलिस्तीन में गाजा को लेकर आखिर विवाद क्यों है, इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं?
नीरज जी देखिए, थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में जाना चाहते चाहेंगे कि शुरुआत कैसे हुई, क्योंकि ये ऐसा नहीं था कि आ, ये लोग साथ में थे, पार्टीशन हुआ, कोई ऐसी चीज़ तो थी नहीं।
जी। जी।
हम बहुत पीछे भी नहीं जाएंगे, हमें वर्ल्ड वॉर वन और टू का पता है, ये भी पता है कि ज्यूज़ का प्रोसिक्यूशन हुआ था जर्मनी में, बाकी जगहों में।
जी। जी। जी।
और जब वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म हुआ था तो आप देखिए उसके बाद एक लीग ऑफ नेशंस बना था।
जी। जी।
यूनाइटेड नेशंस तो बाद में बना, पहले लीग ऑफ नेशंस बना था, और जिसका काम था कि आ, इनके जो बाकी जैसे विस्थापित हैं बाकी देश हैं, इनके बीच में इनकी चीज़ों को देखना और समन्वय बिठाना, और जो भी ट्रीटीज़ हुई थी उनको जो है <clears throat> एक्शन में लाना, उनके ऊपर मॉनिटरिंग भी करना।
जी।
तो आ, उसके बाद यूनाइटेड नेशंस बना था, जैसे हम सब जानते हैं। तो इस समय जो है 1947 में जब ये हुआ तो उस समय लीग ऑफ नेशंस ने यूनाइटेड किंगडम मतलब ब्रिटेन को दिया था ये जिम्मा कि ज्यूज़ का जो है <clears throat> पुनर्स्थापित किया जाए इनको, और इलाका यही चुना गया था जो अभी प्रेजेंट का इजराइल का है, जेरूसलम का, वेस्ट बैंक और ये एरिया। और ये प्लान जो है जनरल असेंबली में 1947 में ही आया था। और ज़ायनिज़्म बेसिकली उस समय जो था, उस समय की जो हालात थे उस समय सात परसेंट ज़मीन जो अभी है वहाँ पर वो थी इनकी जो उस समय ज़ायनिज़्म जिसे कहते हैं ज्यूज़ हम कहते हैं, और पैलेस्टीनियंस भी थे वहाँ पर, जिसके कि जो वो तकरीबन उस समय बाकी थे। और पॉपुलेशन भी उस समय जो ये ज़मीन थी सात परसेंट लैंड था, और उस समय इनका पॉपुलेशन तकरीबन वन थर्ड था उस इलाके में। बाकी पॉपुलेशंस में क्रिश्चियंस और पैलेस्टीनियंस थे। तो उस समय क्रिश्चियंस, पैलेस्टीनियंस, मुस्लिम्स, ज्यूज सब एक साथ थे और ये वहाँ पर थे।
जी।
और वहाँ पर जो है उस समय इन्होंने आ, बनाया, जब ज्यूइश सेटलमेंट बनाया उन्होंने ब्रिटेन ने, क्योंकि उनको दिया गया था जिम्मेवारी, और उस समय ये पूरा एरिया ब्रिटिश कॉलोनी थी, ब्रिटिश के ही अंडर में थी, ब्रिटेन के, तो इसलिए उनको दिया गया था। और ये जब हुआ तो उस समय उन्होंने तकरीबन 55 परसेंट ज़मीन जो है वो इनको दी, 55 परसेंट एरिया इनको दी ज्यू स्टेट बनाने के लिए। किस बेसिस पर थी अब ये तो इस समय कहा नहीं जा सकता, डॉक्यूमेंट थोड़ा देखना पड़ेगा। लेकिन एक चीज़ और देखने वाली जो बात है, उस समय ज्यूज़ की पॉपुलेशन तकरीबन साढ़े आठ लाख के आसपास थी और पैलेस्टीनियंस की तकरीबन सात के आसपास होगी। तो देखा जाए तो लगभग तो बराबर थे, लेकिन ये हर जगह डिस्प्लेस थे। और वहाँ इसको बोला गया कि ये प्रॉमिस्ड लैंड है इनका, इन्होंने ज्यूज ने बोला प्रॉमिस्ड लैंड, और बाकी सब जगह से ज्यूज जहाँ भी थे, क्योंकि आपको पता है वर्ल्ड वॉर में हर जगह स्कैटर्ड थे, मैक्सिमम तो इनका प्रोसिक्यूशन जर्मनी में हुआ था, जर्मनी, रूस, पोलैंड, यूक्रेन, जहाँ हर जगह थे, तो ये सब वहाँ से वापस आए। लेकिन 1948 में ही ये होते ही, जब ये बंटवारा मैं कहूँगा एक तरह से किया, हमारा भी था बंटवारा, और वहाँ भी बंटवारा हुआ, और 1948 में ही वहाँ लड़ाई शुरू हो गई Palestine और इजराइल के बीच में, जिसको कि उस समय एक तरह से जो ये फ़िलिस्तीनी थे, Palestine के लोग थे, उन्होंने नकबा नाम दिया था। नकबा Palestine में होता है कि कैटेस्ट्रॉफी, कि बहुत बड़ी मतलब उनके ऊपर उनको प्रोसिक्यूट किया गया, आ, उनको हटाया गया अपनी जगहों से जहाँ पर ये थे। और एक्चुअली उस समय उस उस समय और उसके बाद भी ये चीज़ें होती रहीं। पैलेस्टीनियंस को उनको हटा के अलग जगह पर इनको जगह दी गई, इजराइल ने अपनी जगह ली, और बाद में ये दोनों, वही आपको पता है, वेस्ट बैंक और गाज़ा में वहाँ जा कर के सिमट गए। और नकबा में देखिए उस समय अरब इजराइल लड़ाई जो हम कहते हैं, एक्चुअली देखा जाए तो उस समय ही शुरू हो गई इन लोगों के आपस के अपने उनके बीच में। आ, बहुत आगे अब अगर देखा जाए तो अब तो हम भी 1947 में थे और हमारे साथ भी यही तकरीबन हो गया था अगर आप देखें तो।
जी जी। जी।
लेकिन हमारा फिर भी बंटवारा था, हमको पता है कि किस तरह हुआ था, और आप मान के चलिए तकरीबन वही हाल वहाँ थे, बल्कि ये कहते हैं कैटेस्ट्रॉफी मीन्स उससे ज़्यादा वो थी।
जी।
मे बी कि हमारी पॉपुलेशन उस समय ज़्यादा थी तो तैंतीस लाख थे हम भारत की जब पार्टीशन में, और छः सात उनका था, तो आ, ऐसे रहा।
जी। जी।
लेकिन ये प्रोसिक्यूशन था, लड़ाई थी, और मैं ये कहूँगा कि तकरीबन देखा जाए एक तरह से तो ये लड़ाई एक तरह से शुरू हो गई थी उस समय ही जब ये हुआ।
जी।
हालांकि इससे पहले ये रह रहे थे साथ में, जिसे यहाँ भी तो वही हाल था।
जी।
उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, या मैं कहूँगा पैंतालीस में जब डिवीज़न की बात शुरू हो गई थी, उससे पहले तो सब यहीं थे।
जी। जी।
ब्रिटिश राज में हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब साथ में थे, वही वहाँ भी था।
जी।
लेकिन जब से इन्होंने ये बंटवारा हुआ तब से वहाँ भी ये चीज़ शुरू हो गई थी।
जी।
और ये जो एक चीज़ थी थोड़ी देखने वाली है कि आप जो पैलेस्टीनियंस थे साढ़े सात लाख, इनके पास तकरीबन सतहत्तर परसेंट ज़मीन थी, 77.8 अगर देखा जाए, और उनको छोड़ के जाना पड़ा था जब ये बंटवारा हुआ। तो थोड़ी सी ये चीज़ तो थी उनके पास। और ये सब जैसे मैंने कहा वर्ल्ड वॉर वन के बाद ब्रिटेन को ये मैंडेट दी गई थी कि वो जो है Palestine और दोनों स्टेट क्रिएट करें, और उन्होंने यही किया। और एक्चुअली देखा जाए तो देखिए ये प्लान जो है पैलेस्टीनियंस ने रिजेक्ट कर दिया था उस समय 1948 में, और जो बेन गुरियन उस समय 1948 में थे इजराइल के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने जो है आ, इसको पॉइंट डी बोला था, डी करके कि जिसमें आ, उन्होंने एम जिसमें बोल दलित करके था वर्ड, जिसमें था कि इनको बेन गुरियन का ही कहना था उस समय कि हमारा प्रॉमिस लैंड है, हम यहाँ रहेंगे और बाकी यहाँ से बाहर हो जाएं, मतलब पैलेस्टीनियंस को अलग किया जाए।
जी।
तो ये जो चीज़ उस समय शुरू हो गई थी। और आज देखिए कि 1947 में जब 7.5 लैक्स थे पैलेस्टीनियंस, आज तकरीबन उनकी पॉपुलेशन 77 लैक्स की है।
जी।
और जो साढ़े आठ लाख थे आ, अभी इजरायलीज, उनकी पॉपुलेशन तकरीबन 97 लैक्स 98 लैक्स के आसपास है।
जी।
और ओवरऑल, मैं ओवरऑल बता रहा हूँ, एक स्कैटर्ड है, not that कि सिर्फ इसराइल में ही है, उसी तरह Palestine के सभी उसमें नहीं है। पैलेस्टीनियंस भी आपको पता है हर जगह, जॉर्डन, सीरिया, ये कतर से लेकर के लेबनान, हर जगह स्कैटर्ड है, क्योंकि एक जगह में तो सारे आ नहीं सकते हैं। अगर हम सिर्फ गाजा की बात करें तो समझिए कि गाजा 141 स्क्वायर माइल्स, मतलब तकरीबन ये समझिए कि छः सौ पचास किलो साठ के आसपास किलो स्क्वायर किलोमीटर्स है, 60 किलोमीटर लंबाई है और तकरीबन पाँच छः किलोमीटर से लेके चौदह किलोमीटर मैक्सिमम उसकी चौड़ाई है, और उसमें 20 लाख लोग रह रहे हैं।
जी।
कहा यह जा रहा है कि गाजा जो है दुनिया में जो हम कहते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी, मतलब घनत्व जो पॉपुलेशन की है, उस मामले में सबसे ज़्यादा है।
जी। जी। जी।
और पूरी दुनिया का कहीं का भी नहीं, तकरीबन थर्ड तो है ही है वो पॉपुलेशन, मतलब इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन के घनत्व या डेंसिटी है।
इसमें
तो आप समझ सकते हैं कि क्या कंडीशन वहाँ की है और किस तरह लोग वहाँ रह रहे होंगे।
जी जी
और जो मैं आपको बता रहा था कि उसमें से जो इनकी टोटल पॉपुलेशन है उसमें से सिर्फ करीब पंद्रह परसेंट गाजा में है, उसके अलावा आपके लेबनान में करीब पाँच परसेंट है, परसेंट हैं, जॉर्डन में भी, जॉर्डन में बल्कि ज़्यादा हैं, बीस के आसपास हैं।
जी।
तो ऐसे करके स्कैटर्ड हैं ये, कई जगह सीरिया में हैं। और ये जो मैं फिगर आपको दे रहा हूँ ये यूनाइटेड नेशंस का फिगर है, क्योंकि इसके बाद एक U N R W A बना था, United Nations Relief Works Agency in Palestine, ये अभी भी है और शुरू से उनका काम यही था कि रिलीफ का काम करते रहें Palestine में, क्योंकि वो डिस्प्लेस हो गए थे।
जी।
और इसके कंट्रीब्यूटर्स वेस्ट भी है जो अभी बंद कर रहे थे, लेकिन अभी उन्होंने कहा कि नहीं ये कंट्रीब्यूशन होते रहना चाहिए, बिकॉज बजटरी सपोर्ट अमेरिका से और बाकी वेस्ट नेशन से भी इस एजेंसी को मिलता रहा है। तो प्रॉपर यूएन एजेंसी है इसका मैंडेट के लिए देखने के लिए। और जो जहाँ तक गाजा स्ट्रिप का है, मैंने आपको बताया उसका कि तीन सौ पैंसठ स्क्वायर किलोमीटर है, बीस लाख की पॉपुलेशन है और इतनी ज़्यादा घनत्व है इनका। लेकिन आ, आपस में ये लड़ाई रहती रही, क्योंकि मान्यता इजराइल को आपको पता है कि किसी अरब स्टेट ने मान्यता नहीं दी थी और Palestine ने तो बिल्कुल नहीं दी थी।
जी।
तो इसीलिए जब ये हुआ, क्योंकि उनका ये कहना था कि ये ज़मीन पूरी की पूरी अरब की है, अरब लैंड्स की या मुस्लिम्स की है, इनको ज़बरदस्ती दी गई है उस जगह। तो ये चीज़ लेकर के ये चलता रहा। और 1948-49 में जो मैंने पहले बात की थी, सबसे पहली लड़ाई है। तो मैं एक ब्रीफ थोड़ा देना चाहता हूं कि ये हुआ क्या, कैसे ये चीज़ आगे रही।
जी।
आप देखिए, सात लड़ाइयाँ इजराइल ने लड़ी हैं Palestine के साथ, और ये जो है लड़ाई अभी, ये आठवीं लड़ाई है जो अभी हो रही है। पहली लड़ाई 1948-49 जो मैंने आपको बताया था, अभी उसी समय शुरू हो गई थी, जो नकब की बात कर रहे थे हम, जिसको Palestine ने बोला था। और ये कहा जा रहा था, इजराइल ने तो उसको अपना वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला था, इन्होंने नकब बोला था, और इन्होंने इनका ये कहना था कि बहुत ज़्यादा पैलेस्टीनियंस हज़ारों की संख्या में उसमें मारे गए हैं, और तकरीबन हर एक वॉर में ऐसा ही हुआ है जहाँ भी था। और नेचुरली इजराइल आगे होता आया है उसमें। आ, उसके बाद आप आइए 1956 में स्वेज केनाल की क्राइसिस हुई थी। बेसिकली उस समय इजिप्ट के उसमें था, उन्होंने केनाल बंद कर दी थी, फिर जो है उसमें नेशनलाइजेशन कर दिया, स्वेज केनाल का कर दिया था। अब्दुल नसेर उस समय मेरे ख्याल से हाँ अब्दुल नसेरी उस समय उसके इजिप्शियन प्रेसिडेंट थे जिन्होंने किया था। और हालांकि उसमें जो मैक्सिमम हिस्सा था उसका, जब ये बनी थी सुएज कैनाल, तो उसमें मैक्सिमम फ्रांस और ब्रिटेन का ही हिस्सा था, लेकिन उन्होंने नेशनलाइज कर दिया। जब ये किया तो फिर उस समय भी इजराइल से इनकी डील थी फ्रांस और ब्रिटेन की, इसकी प्रोटेक्शन की, तो वहाँ भी ये लड़ाई हुई इजिप्ट इजिप्ट और इनके बीच में। और उस लड़ाई में जो है वो लड़ाई तकरीबन कम ही चली और इजराइल विजयी हुआ और फिर ये सुएज कैनाल जो है खोली गई पूरी उसमें। तीसरी लड़ाई भी उसी समय हुई 1956 में ही, अक्टूबर में, और ये पाँच दिन की लड़ाई थी जब इजराइल ने साइनाई पेनिनसुला को इन्वेड किया था और उन्होंने गाजा और जो रैफा वगैरह पूरा एरिया कैप्चर कर लिया था, उस समय साइनाई भी ले लिया था। तो ये मामला काफ़ी दिन तक चलता रहा और उन्होंने उसके बाद जो गल्फ ऑफ अकाबा वगैरह पूरा कंट्रोल वहाँ से अपना शुरू कर दिया था इजराइल ने। उसके बाद जो तीसरी हुई थी 1967 में, ये मैंने इससे पहले बताया 56 वाली अक्टूबर वाली पाँच दिन की लड़ाई थी। 1967 में ये छः दिन की लड़ाई हुई थी, सिक्स डे वॉर ही बोलते हैं उसको उस समय। और ये पाँच से दस जून के बीच लड़ाई हुई थी, जिसमें कि सीरिया ने गोलान हाइट से ये लड़ाई शुरू की थी उस समय। और इस लड़ाई में बाद में जो है इजिप्ट और जॉर्डन भी जुड़ गए थे, तो तीनों देश उधर से आ गए थे उस समय।
जी।
और उस समय गोलान हाइट्स, गाजा और आ, सीरिया का कंट्रोल जो है पूरा जेरूसलम भी इजराइल ने अपने उसमें ले लिया। इजराइल इसमें विजयी रहा था इन छः दिनों में ही।
जी। जी।
उसके बाद जो लड़ाई आपको पता है बड़ी फेमस लड़ाई है, जिसको कि हम योम किप्पुर वॉर बोलते हैं 1973 में।
जी जी जी।
और ये एक लड़ाई ऐसी थी जो कि तकरीबन 20 दिन चली थी। और आपको पता है, याद होगा कि कितनी ज़्यादा योम किप्पुर मतलब एक फेस्टिवल होता है इजराइल का, ये लोग आराम कर रहे थे इस फेस्टिवल में, उसी तट पर बिल्कुल आराम कर रहे थे, बिल्कुल बेखबर कि कुछ नहीं होगा।
जी। बिल्कुल उसी तर्ज पे इस बार का भी हुआ है।
और इजिप्ट ने ऐसी प्लानिंग की इन्होंने कि इतना ज़्यादा सरप्राइज दिया उनको कि टोटली सरप्राइज हो गए थे, और इसीलिए इतना लंबा चला।
जी।
बहुत हैवी कैजुअलिटी उस समय भी 1973 में हुई थी इजराइल की।
जी।
इनफैक्ट कहा जा रहा था कि पिछले जितने लड़ाइयाँ जितना कुछ हुआ 73 में सबसे ज़्यादा कैजुअलिटीज हुई थी और सबसे ज़्यादा सरप्राइज हुए थे। इसीलिए इस समय लोग कंपेयर कर रहे हैं कि 50 साल के बाद जो है वो रिपीट हुआ है, लेकिन उससे ज़्यादा ट्रेजिडी हुई है, उससे ज़्यादा कैजुअलिटीज़ हुई हैं।
जी। जी।
तो ये जो चीज़ थी लेकिन उस समय इजराइल जो है उन्होंने रीगेन कर लिया था और उन्होंने जो है फिर जो इजिप्शियन थर्ड आर्मी है उसको जो है उन्होंने स्वेज कैनाल क्रॉस करते हुए जो है उसको उन्होंने बर्बाद किया पूरी। और उसके बाद सीज फायर, एक सीज फायर साइन हुआ था इजिप्ट और सीरिया के साथ, इजराइल के साथ, जो कि काफ़ी दिनों के बाद हुआ। जो सिग्नेचर तो काफ़ी दिन बाद हुआ, अमेरिका के मीडिएशन पर हुआ और फेमस नाम इसका है कैंप डेविड अकॉर्ड, जो कि 1972 में एक्चुअली साइन तो 1978 में हुआ, लेकिन 72 से बातचीत चल रही थी और उसके बाद साइनाई पेनिनसुला को जो है इजराइल ने वापस कर दिया इजिप्ट को।
जी।
तो ये जो चीज़ें थी उसमें ली गई थी और वो जो सबसे बड़ी दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट थी उस समय, इन्होंने वापस कर दिया पूरा साइनाई और उसके बदले में इजिप्ट ने रिकॉग्नाइज कर दिया इजराइल को।
जी। जी।
पहला कंट्री था अरब कंट्री जिन्होंने कहा कि इजराइल है, Israel also has a right to exist.
जी।
तो पहली मान्यता उन्होंने दी, ये अमेरिकन डिप्लोमेसी से हुआ। तो उस समय की है कि 1978 में पहला कंट्री था। आज तो तकरीबन सात अरब देश हैं जो कि मान्यता दे चुके हैं इनके साथ, कुछ ने डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी इस्टेब्लिश्ड हैं।
मैं दे चुके हैं। जी।
लेकिन कहने का मेन एम ये है कि ये उस समय 78 में हुआ ये, तो तब से जो है लगा कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी। लेकिन 1982 में आकर के फिर लेबनान के साथ लड़ाई हुई।
जी।
1982 में 5 जून से लेकर 14 जून तक 9 दिन की लड़ाई हुई थी, जिसमें इजराइल ने बेसिकली उस समय आ, अगर आप वापस जाएं तो उस समय पीएलओ पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी एक्टिव था, अगर आपको याद होगा यासार यासेर अराफात के इसमें, और ये लेबनान में से ही ज़्यादा एक्टिव था इसमें दोनों में, वेस्ट बैंक और गाजा में, और हेडक्वार्टर्स इनका वहाँ पर था और ये बहुत एक्टिव थे बेरूत में, खास करके वहाँ साउथ लेबनान में।
जी जी जी।
तो इसलिए इनको जो है डाउन करने के लिए इजराइल फोर्सेज ने, इजराइल ने जो है लॉन्च किया अटैक, और ये तकरीबन बेरूत के आउटस्कर्ट्स तक पहुंच गए थे, इतनी डीप ये चले गए थे इजराइल फोर्सेज उस समय 14 जून तक <clears throat> ये पहुंच गए लड़ाई, जैसे मैंने कहा था। और इस समय जब ऐसा हुआ तो उस समय यूएन के इंटरवेंशन से, बाकी अमेरिका के इंटरवेंशन से ये लड़ाई रुकी और एक मल्टीनेशनल फोर्स बनाई गई थी उस इलाके में सुपरविज़न के लिए। और इजराइल ने फिर जून में जून 1985 में, मतलब तकरीबन तीन साल के बाद वहाँ से विड्रॉ किया था।
जी।
तो हर जगह मतलब आप देखिए इजराइल काफ़ी करता रहा है, कैप्चर करता गया और इजराइल अपने डिफेंसेस मजबूत भी करता गया, इम्प्रूव भी करता रहा। उसके बाद की जो नेक्स्ट लड़ाई हुई तकरीबन 24 साल के बाद 2006 में लड़ाई हुई और ये लड़ाई जो थी ये जिसको सेकंड लेबनान वॉर बोला जाता था, बोला जाता है अभी भी।
जी।
और ये लड़ाई जो है बेसिकली तब तक पीएलओ की जगह वहाँ पीएलओ इधर आ गया था, वहाँ Hezbollah एक्टिव हो गया था और Hezbollah के एक्टिव होने की वजह से आ, ये लड़ाई वहाँ पर हुई और Hezbollah काफ़ी एक्टिव हो गया था। अगर Hezbollah की हिस्ट्री में आप जाएंगे थोड़ा आगे चल के हम देखेंगे कि Hezbollah काफ़ी एक्टिव हो गया था और उन्होंने पूरी अपनी मिलिट्री विंग से लेके हर एक चीज़ बना ली थी। उनके पास आर्मी भी <clears throat> आर्म्ड फोर्सेज अपनी हो गई थी, एयर विंग बना ली थी उन्होंने और नेवल भी छोटे उन्होंने कर लिए थे अपने, आ, कुछ टैंक्स भी ले लिए थे उन्होंने, कुछ आर्मर्ड पर्सनल कैरियर छोटे मोटे ही, not that कि इतने तीन पाँच आठ दस बट वो भी बहुत थे एक ऐसी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो अगेन हम सब जानते हैं कि ईरान के सपोर्ट से Hezbollah अभी भी है, हमास भी, तो उनसे इनको मिलता रहा।
जी।
और ये लड़ाई उस समय जब चली तो ये जो है तकरीबन चौंतीस दिन चली।
जी।
तो धीरे धीरे मैं आगे इसलिए बढ़ रहा हूँ कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ रहे हैं लड़ाई जो है इनकी बढ़ती गई और उस समय तकरीबन एक हज़ार से ऊपर लेबनीज मरे थे इस लड़ाई में और दस लाख करीब लोग डिस्प्लेस हुए थे। तो ये लड़ाई जो है लास्ट लड़ाई जो यहीं थी, लेकिन इससे एक चीज़ बड़ी उसमें आ गई कि Hezbollah भी एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा बन गया जो कि इनको इजराइल को उनसे मात मतलब लड़ सकता था।
लड़ सकते हैं जी।
और इसीलिए मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूं, इसी वजह से ये लड़ाई चौंतीस दिन हुई।
जी।
तो आप सोच लीजिए उस समय इजराइल भी काफ़ी बढ़ चुका था, क्योंकि उसने छह लड़ाइयाँ तो लड़ चुका था, ये सातवीं लड़ाई थी, तो सातवीं में उसने भी अपने रिसोर्सेज बहुत बढ़ा लिए थे।
जी।
अमेरिका से आप देख ही रहे हैं कितना ज़्यादा मदद मिल गई थी इनको।
जी।
और उसके बाद भी अगर ये लड़ाई Hezbollah जैसे ऑर्गेनाइजेशन से करने पर चौंतीस दिन चली, तो आप सोच लीजिए कि जैसे हम देख रहे हैं अभी हमास के साथ क्या है, तो ये लड़ाई भी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है।
जी बिल्कुल।
और ये जो बिल्टअप एरिया, तो ये जो आ, बेसिक है कि ये मैंने थोड़ा बैकग्राउंड दिया कि ये क्या चीज़ें थी और क्यों ये चलती चली आ रही हैं।
जी। जी।
हालांकि इस बीच में चीज़ें और भी हुई, डिप्लोमेटिक लेवल पर कई बातचीत चलती रही, कई देशों से चीज़ें चलती रहीं, इजराइल भी काफ़ी प्रोग्रेस किया।
लेकिन जो इनके अंदर चीज़ रही Palestine के अंदर, इजराइल ने तो अपनी सुपीरियॉरिटी दिखाती रहे, लेकिन Palestine को दबा नहीं पाए। अब आप देखिए पीएलओ क्या हुआ था, इसी बीच में हम आगे देखेंगे कि पीएलओ ने देखा, <clears throat> पहले तो भी आपको पता है मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थे, बाद में जो है जब वर्ल्ड प्रेशर या वेस्टर्न और बाकी चीज़ों का, देशों का हुआ तो उन्होंने को एग्जिस्टेंस का एक मन बना लिया कि ठीक है हम को एग्जिस्ट करेंगे, साथ रहेंगे, बट हम ये लड़ाई अभी नहीं करेंगे। गुरिल्ला ऑर्गेनाइजेशन पीएलओ भी था, लेकिन उन्होंने वो छोड़ दिया। उन्होंने छोड़ा और वो देख करके आपने देखा वहाँ Hezbollah आ गया और इधर हमास की राइज हुई, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन तो और भी बहुत हैं, बट उन्होंने उन वो हमास को Hezbollah पीएलओ पसंद नहीं आया, उनकी टैक्टिक्स जो धीरे जा रहे थे, और इस वजह से हमास ने धीरे धीरे आया और वो कब्जा करना शुरू किया।
जी।
ज़्यादा हमास का गाजा में रहा और पीएलओ वेस्ट बैंक में चला गया था। और अभी भी देखिए जो राष्ट्रपति हैं प्रेसिडेंट Palestine के, वो वेस्ट बैंक में रहते हैं।
वेस्ट में
तो ये थोड़ा बैकग्राउंड था जो हमने कहा कि ये लड़ाई की या बाकी की क्या था, किस वजह से था, लेकिन इसके बाद भी रुका नहीं था।
जी।
2006 के बाद भी आप देखिए बॉर्डर स्कर्मिशेज चलते रहे, बॉर्डर पर लगातार चलते रहे।
बिल्कुल, लगातार ही थे।
फिर अलग जो मस्जिद है उसका आपको पता ही है कि अभी इसी साल तीन तीन बार इजरायली वहाँ फौजें गई आईडीएफ जाके वहाँ उन्होंने काफ़ी न्यूज़ में आया था कि उन्होंने कहा कि मिलिटेंट्स इसमें शरण ले रहे हैं, रह रहे हैं।
जी। जी। इसी साल। जी। जी। जी।
वहाँ कितना उन्होंने फ़ोटोग्राफ्स और बाकी चीज़ें आई, और जहाँ Palestine ने बोला कि जो है उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, और ये लेकर के ये हमास और Hezbollah इसकी वजह से और आगे बढ़ते गए।
जी।
तो ये चीज़ें आगे चल करके जो है ये प्रॉब्लम देती गई। और दूसरी चीज़ मैं आपको ये भी बताऊं कि इजराइल की पॉपुलेशन की जब हम बात करते हैं तो इजराइल के बाद जो मैक्सिमम पॉपुलेशन यूज़ की है नंबर टू पर, वो है अमेरिका में। तो ऐसे नहीं है कि मतलब अगर हम अमेरिका की हेल्प की बात करते हैं, और आपने तो अच्छी तरह देखा है कि अमेरिका की इकॉनमी में ज्यूज़ का कितना कब्जा है, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री है, ऐसा नहीं है कि हम कहें कि आ, और ऐसा भी नहीं है कि इजराइल और अमेरिका के बीच में कोई खटपट नहीं हुई है, हुई है, लेकिन ये बेस ऐसा है जिसकी वजह से ये जो चीज़ है वो मदद तो उनको करना पड़ेगा ऐसी हालत में जब ये हो जाती हैं।
योगदान है, जी। जी। जी, जी, जी। जी।
तो ये जो बेसिक इश्यूज जो हैं वो ख़त्म हुए ही नहीं, इतनी लड़ाई या इतनी आपस में बातचीत के बाद भी। इनफैक्ट गाजा और वेस्ट बैंक पर पूरा कब्जा था इजराइल का। 2005 में इजराइल ने ये कब्जा छोड़ा और इनको दिया कि ठीक है, ये अपना गवर्नमेंट बनाए।
जी।
तो ये थी थोड़ी सी बैकग्राउंड। आई होप दर्शकों को आ, हमारे।
जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। और गाजा को लेकर क्यों लड़ाई होती है और आपने विस्तार से किस तरीके से अंग्रेजों ने डिवाइड एंड रूल यहाँ भी लगाया, वहाँ भी लगाया और कैसे ये सारी कहानी शुरू हुई, आपने बड़े विस्तार से इसका प्रश्न का उत्तर दिया सर।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।